नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आपने देखा था बादशाह सॉन्ग की मास्टरिंग हमने देख ली थी। अभी हम एडवांस्ड वोकल मिक्सिंग देखेंगे, इसकी वोकल चेन देखेंगे, किस तरह से मैंने मिक्स किया है और कौन से मैंने स्टॉक प्लगइन यूज़ किए हैं, कौन से मैंने एक्सटर्नल प्लगइन यूज़ किए हैं। एक एक करके हम देखते जाएंगे। सबसे पहले मैं इन सबको ऑफ कर देता हूं और यहाँ से ये मेरी डिले है और ये मेरी रिवर्ब है, ये भी बंद करता हूँ। एक बार ड्राई वोकल्स हम पहले सुन लेते हैं।
व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बाद
ठीक है, तो जीते जी व्यूज़ दे देना जैसा कि गाना कह रहा है। आइए अब वापस हम आते हैं यहाँ मेरे वोकल्स पे। ये जो आ, माइक है वो मैंने यूज़ किया है J B L C S U M ten, जो तकरीबन पाँच हज़ार रुपये का है। तो ऑब्वियसली उसकी जो रिस्पॉन्स है उतना अच्छा नहीं होगा, थोड़ा हार्श भी वो पकड़ता है। तो हम आगे जाके देखेंगे कि किस तरह से मैंने हार्श फ्रीक्वेंसीज काफ़ी डैम्प करने की कोशिश की है। और जो ये प्रोड्यूस, मिक्स और मास्टर हुआ था ये J B L one zero four पे हुआ था, आठ नौ हज़ार का स्पीकर है, आप जाके वो भी चेक कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है ट्यूनर। बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूजन होती है कि पहले कंप्रेसर लेना है या ई क्यू लेना है या पिक्चर लेना है। मैंने हमेशा आपको बताया कि ऑडियो के ऊपर डिपेंड करता है। अगर बहुत ज़्यादा डायनामिक रेंज है, कोई पार्ट बहुत लाउड है, कोई कम है, तो ऑब्वियसली हम पहले कंप्रेशन लेंगे। अगर ठीक ठाक है तो पहले ई क्यू ले लेंगे। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पर मैंने वहाँ पर पिक्चर लिया होगा, डी माइनर मेरा स्केल है और मैंने मीडियम हल्की सी मैंने जो आप ऑटो ट्यून ले सकते हैं जो भी आपके पास होगा, मेरे पास डिफ़ॉल्ट ये है, मैंने ये ले लिया। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया ई क्यू और देखिए कितना ज़्यादा मैंने लो काटा है। ऑब्वियसली मैंने बताया है कि माइक बहुत सस्ता था, तो सस्ता माइक है, ज़्यादा रंबल ज़्यादा मड खींची होगी उसने काफ़ी, तो मैं काफ़ी आगे तक यहाँ कट कर लिया और एक दो पॉइंट्स जो हैं वो रेजोनेंस के यहाँ पर काटे हैं। आप देख सकते हैं हार्श फ्रीक्वेंसी है, इसलिए मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा, आप देखें हल्का सा यहाँ पर डिप है और तकरीबन 2000 हर्ट्ज से लेके आगे तक वो डाउन ही जाता जा रहा है। तो सब्ट्रैक्टिव ई क्यू है, बहुत ही बेसिक, बहुत ही सिंपल तरीके के साथ जहाँ जहाँ मुझे फील I. अब यहाँ पर मैंने लिया है कंप्रेसर, वो भी एक स्टॉक कंप्रेसर है और बहुत ही मैंने हल्का सा कंप्रेशन लिया है क्योंकि मैं देख रहा हूँ वहाँ पर मैंने बाद में मल्टी बैंड कंप्रेसर भी लिया है। तो एक बार हम देख लेते हैं चलाकर फिलहाल।
व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैं।
आप देख रहे हैं हल्का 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 वो थ्रेशोल्ड के ऊपर बस थोड़ा थोड़ा जहाँ जहाँ वो जा रहा है, मैंने सिर्फ उसी को ही कंप्रेस किया है, ज़्यादा मैंने किया ही नहीं। बहुत हल्का सा अटैक है, रेशो भी अगर आप देखें सिर्फ one point nine is to one है, तो टू इज़ टू वन से भी हल्की सी कम है। सिर्फ जो मेरी थ्रेशोल्ड के ऊपर हल्की हल्की पीक्स जा रही हैं उसी को मैंने हल्का हल्का यहाँ पे कंप्रेस करने की कोशिश की है।
बाकी जो मेरी डायनामिक रेंज है यहाँ पर मुझे वाइब आई होगी कि मल्टी बैंड कंप्रेशन यहाँ यूज़ करूँ। अब आप सोचेंगे कि मल्टी बैंड कंप्रेसर क्या हमें हमेशा यूज़ करना है, ये भी डिपेंड करता है आपके वोकल्स के ऊपर। जैसा कि मैंने आपको बताया है, मेरा माइक जो है वो उसके ऊपर उतना भरोसा नहीं था एक गाना बनाने के हिसाब से। सो यहाँ पर अगर आप देखें तो मैंने मिड और हाई की ही आपको गेन रिडक्शन यहाँ नज़र आएगी।
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह।
अब जैसे बाद जैसे ही आया तो आप देख रहे हैं मिड पे किस तरह से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कंप्रेस हुआ। तो लो पे तो बिल्कुल ही नहीं है और मैंने थ्रेशोल्ड एकदम ऊपर को रखी है, तो हल्का सा मैंने इसे मल्टी बैंड किया। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक एक्सटर्नल वी एस टी यूज़ किया है जो है सूद। आप जाके सर्च कर सकते हैं Soothe two master class dev next level. इसके ऊपर एक अलग से एक एक नॉब उसके अंदर मैंने बता रखी है किस तरह से है। बहुत सारी रेजोनेंसेस जो हम काटते हैं मैंने आपको बताया भी है, ये ऑब्वियसली अपने आप ही हार्श फ्रीक्वेंसीज ढूंढ लेता है, रेजोनेंसेस ढूंढ लेता है और धीरे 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 एक डायनामिक ईक्यू की तरह उसे कट कर देता है। वो कितना कट करना है वो ऑब्वियसली यहाँ से हम देख सकते हैं।
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते।
आप देख रहे हैं सूद जैसा नाम है वैसा ही वो काम कर रहा है। काफ़ी सूदिंग कर दी उसने आवाज़, क्योंकि जो हार्श फ्रीक्वेंसीज थी उसने उसको काट दिया है। इसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं मेरी सैचुरेशन की। आपको मालूम है सैचुरेशन मैं हमेशा बहुत ज़्यादा तवज्जो देता हूँ इसके ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट है। हल्का सा मैंने हायर साइड पे टोन अप किया है, बहुत हल्की सी मैंने ड्राइव, और अगर हम देखें ऑन ऑफ करके हम एक बार देखेंगे, ऑफ,
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का मैं।
कैसे हल्के से हार्मोनिक्स ऐड होते हैं। पर यहाँ पर मैंने चाहा कि थोड़े से मैं हल्के से और ओवरटोन्स ऐड करना चाहूँगा, इसलिए मैंने एक इंटरनल ब्लड ओवरड्राइव यहाँ पर यूज़ किया है। एक प्रीएम्प है, डिस्टॉर्शन प्लगइन है, हल्का सा मैंने यहाँ पर कलर ऐड किया है, जो कि हमने पिछले लेक्चर के अंदर मास्टरिंग वाले में भी यूज़ किया था, अगर आपको याद हो। तो फिलहाल जहाँ तक हम आ गए हैं, सबसे पहले यही देखते हैं कि मेरी कंप्रेशन और मेरे सैचुरेशन ने क्या-क्या चीज़ें अब तक की हैं, राइट। ये जो सूद है ये वी एस टी इंस्टॉल हो गया, इस वजह से मेरे लैपटॉप के ऊपर थोड़ा सा हैवी है। वी एस टी थ्री करना चाहिए था, V S T, V S T two, three ये सब क्या है, इसका भी एक लेक्चर है, आप जाके सर्च कर सकते हैं। तो मैं एक एक करके ऑन करूंगा और आप डिफरेंस देखिएगा।
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह।
आप देख रहे हैं कैसे अप फ्रंट वोकल हो गई है और हाइज एकदम क्रिस्प हो गई है। सूद अभी मैंने फिलहाल ऑफ रखा है, कहीं क्रैकलिंग ना आए ड्यूरिंग रिकॉर्डिंग।
अब यहाँ पर हम आते हैं, जब इतने सारे हार्मोनिक्स मैंने ऐड कर दिए, इतनी सैचुरेशन मैंने ऐड कर दी है, ऑब्वियसली वो कानों में चुभने वाली हो जाएगी। माइक भी मेरा सस्ता था, इस वजह से मैंने यहाँ पर फैब फिल्टर प्रो क्यू थ्री लिया है और इतनी ज़्यादा रेजोनेंसेस काटी है, जो कि मैं हमेशा आपको बोलता हूँ इतनी काटने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ओवरडू हो जाता है, बट यहाँ पर मुझे करना पड़ा क्योंकि अगेन मेरा जो माइक था उसके ऊपर भरोसा थोड़ा कम था। और आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं हायर साइड जा रहा हूँ यहाँ पर आपको डिप दिख रहा है, बहुत हार्श फ्रीक्वेंसीज थी उस माइक की। जैसे जैसे हम महंगा माइक खरीदते जाते हैं उतना ही वो फ्लैट रिस्पॉन्स होता जाता है। जो मेरा स्टूडियो है उसके अंदर मैं यूज़ करता हूँ मेरा ब्लू बेबी बॉटल, जो तकरीबन चालीस से पैंतालीस हज़ार की रेंज में आता है। और आपने उसके लेक्चर भी देखे होंगे जब मैंने उसके बारे में बताया होगा, बहुत ही अच्छी उसकी रेंज होती है, आवाज़ होती है, लोज भी बहुत अच्छी पकड़ता है और जो हाई है वो भी इतनी हार्श नहीं होती। तो जितना सस्ता माइक उतनी ज़्यादा प्रोसेसिंग, जितना महंगा माइक उतना ही हमारे लिए आसान। राइट यहाँ भी मैंने अब इतनी ज़्यादा मैंने हार्मोनिक्स ऐड कर दिए थे तो हो सकता है बहुत सारी रंबल या हो मड कुछ आया हो, तो मैंने यहाँ भी बहुत सारा काटा और इतनी सारी रेजोनेंसेस मैंने काट दी, काफ़ी ज़्यादा सब्ट्रैक्टिव ई क्यू यहाँ पर। और बूस्ट मैंने फ़िलहाल नहीं की, नहीं तो मैं यहाँ पे कोई ना कोई एमुलेशन यूज़ करता हूँ अपनी वोकल को हल्का सा हायर साइड पे उठाने को, बट ऑब्वियसली मुझे सैचुरेशन से ही काफ़ी मिल गया होगा। अब यहाँ पर सूद फिलहाल मैंने ऑफ किया हुआ है, ऑब्वियसली ऑन था। अब यहाँ पर आखिरी में मेरे पास एक चीज़ रह गई है, पीक कंट्रोलर। आपको मालूम है मैं पीक कंट्रोलर के साथ हमेशा साइड चेन करता हूँ, तो देखते हैं यहाँ पर मैंने किस चीज़ को साइड चेन किया। इसे ऑन करते हैं और यहाँ से आते हैं, ये जा रही है मेरी रीवर्ब। तो चलिए सबसे पहले रीवर्ब पे चलते हैं। रीवर्ब मैं करता हूँ ऑन, एक बार सुन लेते हैं।
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़।
मैं आपको यहाँ पे अपनी वोकल चेन बता रहा हूँ कि मैंने किस तरह से मिक्स किया, पर आपको मैं ये चीज़ बता दूं, नेवर मिक्स इन सोलो। जैसे मैं इस वक्त सोलो ही वोकल के ऊपर बता रहा हूँ, आपको पूरी बीट चलाकर ही रखनी है, बीच में ऑफ, बीच में ऑन, बीच में ऑफ, बीच में ऑन, सो that आपको पता लग जाए कि जो मेरे वोकल हैं वो परफेक्टली सिट कर रहे हैं इन द मिक्स. रिवर्ब मैंने यहाँ पर रिवर्ब ली है, एक बार देख लेते हैं। लो कट, हाई कट, थोड़ा सा डिले मैंने यहाँ पर 65 मिली सेकेंड रखी है। जो टाइम का डिके है वो तकरीबन एक सेकंड रखा है, 1.1 आप देख सकते हैं। और ड्राई मेरा एकदम बंद है, स्टीरियो सेपरेशन बिल्कुल भी नहीं की। लेकिन जो देखने वाली बात है यहाँ पर, मैं वापस यहाँ से वोकल पे जाता हूँ और ये लिया मैंने पीक कंट्रोलर, ये लिया मैंने रिवर्ब। अब आप ध्यान से देखिएगा जो ये बेस है, ये बेस मैंने सेट कर दी कि मुझे इतना ही वेट चाहिए था और को कितनी डकिंग हो मेरे ड्राई वोकल के साथ, क्योंकि ये लिरिक्स ड्रिवन सॉन्ग है। मैं चाहता हूं कि बड़े दिल से लिरिक्स लिखे थे तो आप तक एक एक लाइन पहुंचनी चाहिए। तो मेरी जो रिवर्ब है वो ऊपर कुछ कचरा ना कर दे लिरिक्स के ऊपर, तो मैंने साइड चेन की है। जैसे जैसे मेरे लीड वोकल चलते रहेंगे इतनी ज़्यादा जो है वेट मेरी डक होती रहेगी, जहां वो शांत होगा वहां वो रिवर्ब बढ़ती जाएगी। सुनते हैं।
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज।
जैसे ही बंद करूंगे आप सुनेंगे बिल्कुल जहां बंद होता है, जहां गैप आता है वहां पर थोड़ी रिवर्ब ज़्यादा होती है। इस रिवर्ब के ऊपर भी मैंने हल्का सा EQ लिया, काफ़ी लो काटी, काफ़ी हाई भी काट दी, और उसके ऊपर भी एक सूद प्लगइन लिया है कि मेरी रिवर्ब सिर्फ वेट के अंदर भी जो रेजोनेंसेज है वो कट जाए, क्योंकि माइक।
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा।
तो यहाँ पर आपको जो भी नज़र आ रही थी वो सिर्फ मेरी वेट की रेजोनेंसेज थी। सेम गोज फॉर मेरा डीले, मैंने यहाँ पर डीले भी ऑन किया है। और सबसे पहले मैं EQ देख लेता हूँ। काफ़ी ज़्यादा मैंने हाई और लो काट रखे हैं, तकरीबन रेडियो की तरह ही मैंने बना रखा है मेरी डीले को, सो that वो मेरे लिरिक्स पे ना चढ़े, और उसको भी मैंने साइड चेन कर रखा है मेरी वेट को, ध्यान से सुनिएगा।
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया।
जब मैं बंद करता हूं तब देखिएगा आपको डिले सुनेगी,
व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया।
सो that वो डिले पीछे पीछे चलती रहे, लेकिन जहां मेरे लिरिक्स हैं, जहां मेरी लीड वोकल है, उसके ऊपर वो ओवरलैप ना करे। यहाँ पर मैंने स्टीरियो लिखा है और हल्का सा मैंने ऑफसेट कर दिया था लेफ्ट राइट। अगर आप हेडफोन्स में सुनेंगे तो बहुत अच्छे से सुनेगी। और जो मेरी फीडबैक है मैंने बहुत ही कम रखी हुई है, यानी कि हद से हद दो या तीन बार ही वो रिपीट करेगा,
व्यक्तित्व की।
तो इससे ज़्यादा वो रिपीट ही नहीं करेगा। मैंने फीडबैक बहुत कम रखी हुई है। तो ओवरऑल यही मेरी मिक्स थी, आप यहाँ देख सकते हैं। मैंने एक ट्यूनर लिया, आप ऑटो ट्यून यूज़ कर सकते हैं, वेव्स का कोई ट्यूनर हो वो यूज़ कर सकते हैं, कोई और आपके पास जी स्नैप या और चीज़ें हो वो यूज़ कर सकते हैं, पिक्चर यूज़ कर सकते हैं, आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। सब्ट्रैक्टिव EQ, हल्का सा कंप्रेशन, मल्टी बैंड कंप्रेशन अगर आपको ज़रूरत फील हो तो डेफिनेटली यूज़ कीजिए। मैंने रेजोनेंसेस काटी एक्सटर्नल से, मेरा सूद टू, उसके बाद सैचुरेशन, फैब फिल्टर के सेट से मैंने सैचुरेशन ऐड की। मुझे थोड़े से हार्मोनिक्स और चाहिए थे, हल्के से मैं और बूस्ट करना चाहता था ब्लड ओवरड्राइव। अगेन इतना सारा जब कचरा ऐड हो गया है तो बहुत सारा कचरा रिमूव करना पड़ेगा। वहां पर मैंने प्रो क्यू थ्री इतनी रेजोनेंसेज नहीं काटनी होती, पर मेरा माइक ऐसा था तो मुझे करना पड़ा। साइड चेन किया मैंने पीक को मेरी डीले और मेरी रिवर्ब के साथ। डीले और रिवर्ब दोनों वेट हैं, ड्राई नहीं है, और दोनों को ही मैंने EQ भी किया है, राइट। तो जाके जरूर चेक कीजिए बादशाह dev next level YouTube के ऊपर और स्पॉटिफाई के ऊपर भी जरूर चेक कीजिएगा, तभी आप एक्चुअली उसकी क्वालिटी सुन पाएंगे। मिलते हैं किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए dev next level signing out. नमस्ते।